हाय गाइस, आप सबका अपना चैनल RB Live Classes में स्वागत है। एंड आज हम आपको बोडमास रूल को बहुत ही बारीकी से और स्टेप बाय स्टेप सिखाएंगे, क्योंकि आज आप बोडमास को सीखने के हैं चक्कर में, सीख लेने के बाद कोई नहीं है टक्कर में। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दिया गया है बोडमास। बोडमास इसमें सबसे पहले बी फोर का काम होता है, फिर ओ फोर का काम होगा, फिर डी, फिर एम, फिर ए, फिर एस, इस प्रकार से काम होगा। बी फोर ब्रैकेट होता है, ब्रैकेट मीन्स कोष्टक, और कोष्टक होता है चार प्रकार के, बड़ा कोष्टक, मंझला कोष्टक, छोटा कोष्टक, फिर रेखा कोष्टक। आप इसको इंग्लिश में बोल सकते हैं लाइन ब्रैकेट, स्मॉल ब्रैकेट, कली ब्रैकेट, फिर बिग ब्रैकेट। बिग ब्रैकेट को इंग्लिश में स्क्वायर ब्रैकेट भी कहा जाता है। अब आता है O for of, of means का, और का मीन्स होता है गुना। देखिए जहां पे भी आपको ऑफ का साइन दिखाई पड़े वहां पे मल्टीप्लाई का साइन नहीं लगाना है, डायरेक्टली मल्टीपल कर देना है। M D for divide, divide means भाग, M for multiply, multiply means Guna, A for add, add means जोड़, और S for subtract, subtract means घटाओ। बाकी बात दिमाग से हटाओ और यही वाला रूल पूरे मैथमेटिक्स में लगाओ। तो वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज जो देखेगा वही सीखेगा। तो चलिए दोस्तों इसे हम क्वेश्चन के माध्यम से सीखना स्टार्ट करते हैं।
तो हमारा करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है एट बड़ा कोष्टक फोर डिवाइड टू, फिर मंझला कोष्टक फोर प्लस टू माइनस छोटा कोष्टक फोर मल्टीप्लाई टू, और इसके ऊपर में है रेखा कोष्टक डिवाइड टू प्लस सिक्स, उसके बाद छोटा कोष्टक बंद, मंझला कोष्टक बंद, फिर बड़ा कोष्टक बंद, और फिर लास्ट में दिया गया है प्लस एट। तो आपको इसको किस प्रकार से हल कीजिएगा, तो देखिए बोडमास में है कि बी फोर ब्रैकेट होता है, ये ब्रैकेट चार प्रकार का होता है। तो इसमें सबसे पहले रेखा कोष्टक का काम होगा, फिर दो नंबर पे छोटा के, तीन नंबर पे मंझला के, और चार नंबर पे होगा बड़ा कोष्टक के। तो सबसे पहले आपको किसका काम करना होगा, इसका काम करना होगा रेखा कोष्टक को। अब बाकी को क्या करना है कि एज इट इज रखना है, यानी कि जैसे है वैसे ही रख देना है। देखिए कैसे, अब यहाँ पे है एट तो एट, फिर बड़ा कोष्टक फोर डिवाइड टू, फिर मंझला कोष्टक फोर प्लस टू माइनस, और फिर देखिए यहाँ पे आता है कि फोर मल्टीप्लाई टू और इसके ऊपर में है रेखा कोष्टक। तो पहले आपको तो इसे हल करना है, तो फोर टू जा एट यानी कि चार दूनी आठ, फिर डिवाइड का साइन है तो divide plus two plus six, और फिर छोटा कोष्टक, फिर मंझला कोष्टक, फिर बड़ा कोष्टक, फिर प्लस है, फिर एट है। समझ में आया कि नहीं आया कि केवल हम इसी का काम किया, बाकी को क्या किए हैं कि जैसे है वैसे ही रख दिए हैं। अब आगे वाला में देखिए, आगे वाला में क्या कीजिएगा कि यहाँ पे हो गया रेखा कोष्टक हो गया, अब छोटा कोष्टक के काम करना है, तो छोटा कोष्टक यहाँ पे दिया गया है, तो छोटा कोष्टक को कर लेते हैं। तो यहाँ पे एट फिर फोर डिवाइड टू और उसके बाद फिर फोर प्लस टू माइनस, फिर छोटा कोष्टक। अब यहाँ पे eight divide two plus six है। अब यहाँ पे एट में फोर से पहले देखिए कि इसमें प्लस है और फिर डिवाइड है, दोनों है साइन, डिवाइड प्लस दो साइन है। तो आप इसमें देखिए कि पहले डिवाइड का काम होगा कि पहले ऐड का काम होगा। तो यहाँ पे देखिए पहले डिवाइड का काम होगा, उसके बाद फिर ऐड का काम होगा। तो पहले हम डिवाइड का काम करेंगे, उसके बाद फिर ऐड का काम करेंगे। तो टू फोर जा एट, डिवाइड जब करेंगे तो फोर आएगा, फिर प्लस सिक्स और उसके बाद फिर छोटा कोष्टक, फिर मंझला कोष्टक, फिर बड़ा कोष्टक, फिर प्लस एट। यहाँ तक भी आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे देखिए क्या करना है, बाकी को वैसे ही रख देना है, जैसे एट हुआ, फिर फोर डिवाइड टू, बड़ा मंझला कोष्टक फोर प्लस टू और फिर माइनस। अब क्या करना है कि छः और चार को ऐड कर देना है। तो इसको ऐड कीजिएगा तो कितना होगा, दस हो जाएगा। तो दस हम कोष्टक के बाहर लिख देंगे, ठीक है, यहाँ पे लिख देंगे बाहर, और यहाँ पे हो जाएगा फिर मंझला कोष्टक, फिर बड़ा कोष्टक, फिर प्लस एट। क्योंकि देखिए अब यहाँ पे मान लीजिए कि दस को हम इस प्रकार से लिखें या कोष्टक में लिखें या बिना कोष्टक के लिखें, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब यहाँ पे माइनस पहले से था तो माइनस वाला साइन आ गया और इसको जोड़ करके हम इसको हम बाहर लिख दिया, क्योंकि अकेला कोष्टक में रहता है तो उसको हटा दिया जाता है कोष्टक को। अब यहाँ पे एट हुआ, उसके बाद फिर फोर डिवाइड टू, फिर फोर प्लस टू और माइनस टेन है। तो एक इसमें पहले आप क्या कीजिएगा, पहले ऐड कीजिएगा कि पहले सेपरेट कीजिए, क्योंकि छोटा कोष्टक कर लेने के बाद में आपको मंझला कोष्टक को करना है। तो मंझला कोष्टक में पहले आप ऐड कीजिएगा, पहले सेपरेट कीजिएगा। तो पहले देखिए यहाँ पे ऐड करेंगे, उसके बाद फिर सेपरेट करेंगे। तो पहले हम ऐड कर लेते हैं, तो दोनों को ऐड कीजिएगा तो कितना होगा, फोर और टू को, तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स माइनस टेन और फिर मंझला कोष्टक, फिर प्लस और फिर एट। इस प्रकार से समझ में आया, यहाँ पे भी आ गया। अब आगे क्या कीजिएगा कि सेपरेट कर दीजिएगा। तो पहले कर लेते हैं सेपरेट को इस प्रकार से फोर डिवाइड टू। अब इसके बाद में क्या कीजिएगा कि सिक्स में से टेन को सेपरेट करना है, यानी कि इधर वाला जो है ये प्लस में है और इधर वाला क्या है माइनस में है। तो बड़ा वाला में से छोटा को घटा दिया जाता है, प्लस माइनस में जब दो साइन रहे तो बड़ा वाला में से छोटा को घटा दिया जाता है। बड़ा है दस और दस में से जब छह को घटाइएगा तो ये बचेगा चार, और जो बड़ा साइन रहता है उसका साइन लगा दिया जाता है। तो क्या हो जाएगा माइनस चार, माइनस चार, इस प्रकार से। मंझला कोष्टक भी आप यहाँ पे रख सकते थे, छोटा कोष्टक भी रख सकते थे। कोष्टक तो यहाँ पे खत्म हो गया, लेकिन कोष्टक को क्यों रखा गया, क्योंकि यहाँ पे माइनस का साइन लगा हुआ है और यहाँ पे देखिए टू के बाद में कोई साइन नहीं है, यहाँ से ही कोई साइन नहीं है। तो जब कोई साइन नहीं रहता है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई के साइन छिपा हुआ रहता है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई हम लगा देंगे या फिर छिपा देंगे, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। अब क्या कीजिएगा कि बड़ा कोष्टक के काम कीजिएगा, तो यहाँ पे एट, फिर बड़ा कोष्टक में पहले यहाँ पे मल्टीप्लाई कीजिएगा कि पहले डिवाइड कीजिएगा, इसको आपको देख लेना है। तो पहले हम डिवाइड कर लेते हैं, क्योंकि पहले डिवाइड होगा उसके बाद फिर मल्टीप्लाई होगा। तो टू आ जाएगा और उसके बाद फिर मल्टीप्लाई माइनस फोर और उसके बाद फिर बड़ा कोष्टक इस प्रकार से।
अब क्या होगा कि बड़ा कोष्टक के अंदर ये वाला जो बचा है तो एट, और यहाँ पे भी देखिए कोई साइन नहीं है, कोई साइन जब साइन नहीं रहेगा तो क्या लगाइएगा, मल्टीप्लाई के साइन लगाइएगा, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई के साइन हम लगा देंगे। अब यहाँ पे टू मल्टीप्लाई माइनस फोर, तो इसको मल्टीप्लाई करना है तो टू फोर जा एट हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस एट, ठीक है। अभी आप क्या सीखे कि बड़ा कोष्टक में रखिए, चाहे छोटा कोष्टक में, चाहे मंझला कोष्टक में रखिए, साइन दो साइन एक ही जगह पे नहीं हो सकता, इसलिए माइनस कोष्टक का साइन यहाँ पे लगा दिया जाता है। और यहाँ पे हो गया प्लस एट। अब इसमें मल्टीप्लाई है, उसके बाद फिर ऐड है। अब यहाँ पे कहिएगा कि सर यहाँ पे तो सब्ट्रैक्ट भी है, लेकिन सब्ट्रैक्ट केवल इस अंक में है और मल्टीप्लाई ये दोनों अंक के बीच में है, इसलिए मल्टीप्लाई है। तो एट एट जा सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन प्लस एट। अब देखिए दो साइन अलग अलग आ गया, तो जब दो साइन अलग अलग आ जाता है तो बड़ा वाला से छोटे को घटा दिया जाता है। तो अड़सठ में चौंसठ में से इसको घटाइएगा तो कितना बचेगा, तो ये बचेगा छप्पन, और जो बड़ा साइन रहता है उसका साइन लगा दिया जाता है, ये हो गया माइनस छप्पन, ये हो गया आपका राइट आंसर। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को कीजिएगा लाइक, अगर आप नए मेहमान हैं तो प्लीज चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, और अगला वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं ये भी कमेंट में लिख सकते हैं। और ये आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, बस ऐसे ही देखते हैं और चले जाते हैं, तो लाइक कीजिए, क्योंकि आपके लाइक की वजह से हमको मोटिवेशन मिलता है, जिससे हमारा मन करता है कि हाँ वीडियो और बनाया जाए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।